हेलो डियर स्टूडेंट, हम कंटिन्यू कर रहे हैं class 7th science chapter 5 acids bases and salts. अभी हम जो देख रहे थे लास्ट वीडियो में हमने जो देखा था इंडिकेटर के बारे में देख रहे थे, तो हमने उसमें जो था पहला इंडिकेटर जो देखा वो लिटमस देखा। लिटमस मैंने आपको बताया था कि लिटमस जो है सॉल्यूशन फॉर्म में भी आता है और इस तरह का लिटमस पेपर भी आता है, red and blue litmus paper. तो ये इस तरह से था। यदि आपने ये वीडियोस नहीं देखे हैं हमारे तो आप हमारे चैनल Brajesh Bagdi पे जाके ये वीडियो देख सकते हैं। साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं वीडियो को शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट जो है वो मिलती रहे। आज जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वो turmeric. It is the another natural indicator turmeric. मैंने जो इसके पहले वाला वीडियो था है ना, उसमें मैंने टर्मरिक का बताया भी था और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने वो एक्सपेरिमेंट किया भी था। तो take a teaspoon full of turmeric powder. क्या करना है, आ, एक चम्मच भर के टर्मरिक पाउडर लेना है। Add a little water and make a paste. उससे पानी में मिलाकर एक पेस्ट जैसा बना लेना है। Make turmeric paper by depositing turmeric paste on the blotting paper, filter paper and dry it. अब क्या करना है, make a turmeric paper. Turmeric paper मतलब किसी भी पेपर पे जो है टर्मरिक का पेस्ट लगा के उसको टर्मरिक पेपर बना के और उसे सुखा देना है। Cut thin strips of one yellow paper obtain. और उसकी क्या करनी है, पतली पतली स्ट्रिप्स काट लेनी है। अब put a drop of soap solution on the strip turmeric paper. अब इस पे क्या करना है, आपको सोप सॉल्यूशन की जो है थोड़ी सी बूंद डाल के देखेंगे तो आप देखेंगे जो कलर है वो क्या हो जाएगा, रेड हो जाएगा, है ना, इसका कलर जो है वो रेड हो जाएगा। अब इसी की तरह आप लाइम वाटर भी बना सकते हैं, तो थोड़ा सा चूना डाल के, है ना, पानी में थोड़ा सा चूना डाल दीजिए और वो पानी जो है निकाल लीजिए, तो आ, या, मिल्की कलर का पानी मिलेगा, है ना। तो वो मिल्की जो कलर का पानी होगा उससे आप उसमें यदि आप ये टर्मरिक डालेंगे तो आपको क्या मिलेगा, रेड कलर मिल जाएगा। अब देखो इसमें लिखा हुआ है ग्रीटिंग कार्ड भी बना सकते हैं। किस तरह से बना सकते हैं ये देखिए greeting card. You can prepare a greeting card for your mother on her birthday. आप अपनी मम्मी के लिए ग्रीटिंग कार्ड बना सकते हैं। किस तरह से, apply turmeric paste on a sheet of plain white paper and dry it. देखो टर्मरिक पेस्ट अप्लाई कर लिया वाइट पेपर पे। Draw a beautiful flower with soap solution, और सोप सॉल्यूशन से देखो एक फ्लावर बना रहे हैं with the help of cotton bud. You will get a beautiful greeting card. आपको एक सुंदर सा ग्रीटिंग कार्ड मिल जाएगा। ये आप कर सकते हैं ना, एक पेपर वाइट पेपर पे उसको पूरा येलो कर लिया और उसके ऊपर एक सुंदर सा फ्लावर बना लिया, किससे, सोप सॉल्यूशन से। तो आप देखेंगे वो येलो कलर जो है वो किस में कन्वर्ट होता जाएगा, रेड कलर में। तो बेस येलो रहेगा और फ्लावर रेड कलर का हो जाएगा, तो काफ़ी खूबसूरत लगेगा वो कार्ड। आप ये कर सकते हैं। फिर इसके बाद हम नेक्स्ट उस पर आ रहे हैं China rose indicator. It is also indicate, natural indicator. China rose क्या होता है, जो गुड़हल का फूल होता है, रेड कलर का देखा होगा, गुड़हल का फूल जो आता है, है ना, वो जो कहलाता है वो चाइना रोज कहलाता है। ये देखिए, ये दिख रहा है आपको फिगर में, इस तरह का रहता है।
लंबी सी उसमें ऐसे स्टॉक जैसी ये इस तरह से निकली हुई रहती है, है ना, और इस तरह से, इस तरह से ये जो है वो फ्लावर रहता है, है ना, ये इस तरह से ये फ्लावर रहता है और ऐसा लंबा सा यहाँ जो है पूरे पूरे, तो ये जो है जनरली आपको ये जो फ्लावर है गुड़हल का फूल कहलाता है, जिसे चाइना रोज़ भी कहते हैं। तो अब इसमें क्या करना है, कलेक्ट सम चाइना रोज़, कुछ आपको चाइना रोज़ मतलब गुड़हल फ्लावर कलेक्ट करने हैं, उसकी पत्तियाँ, and place them in a beaker, और उसको कहाँ रखना है, बीकर में रखना है। फिर add some, add add some warm water, और फिर उसमें क्या करना है, आपको गर्म पानी मिलाना है। Keep the mixture for some time till water becomes coloured, और उस मिक्सचर को थोड़ी देर ऐसे ही रखना है जब तक पानी का कलर कैसा नहीं हो जाए, रेड नहीं हो जाए, है ना, मतलब पानी में कलर ना आ जाए। Use the coloured water as an indicator, और हम इस कलर्ड वाटर को कैसे यूज़ कर सकते हैं, as a indicator. Add five drops of indicator to each of the solution given in table 5.4। अब ये आपको क्या करना है, इन सब में ये आपको डाल के देखना है, है ना, कि शैम्पू में शैम्पू डाइल्यूट सॉल्यूशन लेना है, लेमन जूस में, सोडा वाटर में, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट में, विनेगर में, शुगर सॉल्यूशन में और कॉमन सॉल्ट सॉल्यूशन में, इन सब में ही आपको डाल के थोड़ा थोड़ा सा देखना है। What is the effect of the indicator on acidic, basic and neutral substances? China rose indicator turns acidic solution to the dark pink and basic solution to green. ये भी आप कर सकते हैं, आपके आसपास चाइना रोज़ मिल जाएगा। तो चाइना रोज़ को जब आप लेमन जूस में डालेंगे तो वो कैसा कलर आ जाएगा, डार्क पिंक कलर आ जाएगा। और जब आप उसे सोप सॉल्यूशन में डालेंगे तो वो सॉल्यूशन कैसा हो जाएगा, ग्रीन कलर का हो जाएगा। मतलब ये जो है ये एसिड और बेस दोनों ही तरह का आपको टेस्ट दे सकती है। फिर अब यहाँ पर जो है जनरली कुछ केमिकल्स के बारे में बताया गया है, जैसे केमिकल्स कौन-कौन से, hydrochloric acid, it is a chemical, ये तो जनरल थिंग्स थी जो हमें घर पे ही मिल जाती हैं। अब यहाँ कुछ केमिकल्स हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, सल्फ्यूरिक एसिड है, नाइट्रिक एसिड है, एसिटिक एसिड है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को लाइम वाटर भी बोला जाता है, है ना, जो लाइम वाटर रहता है लैब में उसे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं। अब देखो उसका जो है उन पे इफेक्ट क्या आएगा, तो मैं आपको थोड़ा सा ओरली बता देती हूँ, क्योंकि अगर स्कूल चल रहे होते तो हम प्रैक्टिकल कर पाते, बट अभी जो है ये प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं है, तो मैं आपको ओरली बता देती हूँ। हाइड्रोक्लोरिक एसिड, एसिड ही लिखा है, मतलब क्या है, एसिडिक टेस्ट देगा, मतलब सॉल्यूशन कैसा हो जाएगा, ये pink, dark pink. Sulphuric acid, acid है पीछे, कौन सा होगा, dark pink. Nitric acid dark pink, acetic acid dark pink. Sodium hydroxide जो है, और हाइड्रोक्साइड जो है ये मेनली बेसिक होते हैं, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड कौन से कलर का हो जाएगा, ग्रीन कलर का। Ammonium hydroxide green, calcium hydroxide green. तो जो बेस है वो ग्रीन कलर में हो जाएंगे और जो एसिड है वो डार्क पिंक कलर के हो जाएंगे। अब देखिए कुछ बताया है information, are you familiar with the term एसिड रेन, आप लोगों ने एसिड रेन के बारे में सुना होगा। Have you ever heard about damaging effect of acid rain? As the name indicators the acid containing excess of indicates the acid containing excess of acid called an acid rain. देखिए एसिड रेन क्या होता है, uh, जब वाटर में एसिड की क्वांटिटी बढ़ जाती है, है ना, वाटर जो रेन वाटर आता है उसमें एसिड की क्वांटिटी बढ़ जाती है तो वो एसिड रेन कहलाता है। तो दरअसल होता है क्या है, जो डिफरेंट तरह की फैक्ट्रीज़ हैं जो काफ़ी गंदा मतलब स्मोक आउट निकालती हैं, जैसे नाइट नाइट्रोक्साइड, फिर उसके बाद सल्फर डाइऑक्साइड, तो ये डिफरेंट डिफरेंट तरह के जो धुएँ के फॉर्म में रहते हैं, ये जाके क्या रहते हैं, ऊपर जाके ऑक्सीजन से रिएक्शन करके ऑक्साइड में कन्वर्ट होके फिर उसके बाद ये वाटर से रिएक्शन कर लेते हैं और after reaction of the water they convert into the acid. और ये एसिड में कन्वर्ट होने के बाद क्या होते हैं, पानी के साथ मिलकर ज़मीन पे आते हैं और ज़मीन पे जब ये आते हैं तो एक पर्टिकुलर लेवल के बाद जो है, एक पर्टिकुलर पीएच के बाद जो है ये एसिड रेन कहलाने लगते हैं। और ये जो अगर प्लांट्स पे आ रहे हैं, एनिमल्स पे आ रहे हैं, पॉन्ड, लेक, रिवर में जाते हैं तो वहाँ के एनिमल्स को हमारी स्किन पे आ जाए तो हमें ईचिंग होने लगेगी, है ना, डिफरेंट तरह के डिजीज़ कॉज करेंगे। तो इस तरह से ये अपने इफेक्ट शो करते हैं और ये जो एसिड है ये एसिड रेन कहलाता है। ये जो होता है ये मॉन्यूमेंट्स के लिए भी बहुत हार्मफुल है। आपने सुना होगा आगरा में डिफरेंट तरह की लेदर फैक्ट्रीज होने के कारण वहाँ एसिड रेन हुई थी और उसके कारण जो ताजमहल का वाइट कलर का जो मार्बल है वो येलोइश कलर का हो गया। तो इस तरह से ये जो है इफेक्ट अपने शो करता है। तो आज मैं आपको इतना ही बता रही हूँ। हमारे नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे न्यूट्रलाइजेशन। हमने एसिड बेस इंडिकेटर के बारे में देखा, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या होती है और इससे क्या फॉर्म्ड होता है और क्या-क्या रिएक्ट करते हैं, ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। यदि आपको कोई भी डाउट, कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। Keep watching.